पहला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, प्रकाश की किरणें गमन करती है। प्रकाश की किरणें गमन करती है, ऑप्शन है आपके पास सीधी रेखा में, टेढ़ी रेखा में, किसी भी दिशा में, इनमें से कोई नहीं। तो प्रकाश की किरण गमन करती है सीधी रेखा में, हमारा आंसर हो जाएगा ए नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, प्रकाश के परिवर्तन के नियम है। प्रकाश के परिवर्तन के कितने नियम हैं? तो प्रकाश के परिवर्तन के दो नियम होते हैं। हमारा आंसर हो जाएगा बी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, दर्पण सूत्र। दर्पण सूत्र इनमें से कौन है? दर्पण सूत्र होता है one by V plus one by U plus बराबर वन बाई एफ। तो यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा one by V plus one by U equal to one by F. बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, किसी कार का अग्रदीप में प्रयुक्त दर्पण निम्नलिखित में से कौन होता है? तो दोस्तों आपको हम बता दें अवतल दर्पण, हमारा आंसर हो जाएगा ए नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, किसी माध्यम का अपवर्तनांक का मान होता है साइन आई बटा साइन आर. तो हमारा आंसर हो जाएगा बी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, किसी लेंस की क्षमता माइनस टू डायप्टर है तो इसकी फोकस दूरी क्या होगी? तो इसकी फोकस दूरी है जो हम निकालेंगे तो आएगा जीरो पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, निर्वात में प्रकाश की चाल है। तो दोस्तों आपको हम बता दें कि निर्वात में प्रकाश की चाल होता है तीन गुणे दस के पावर आठ मीटर प्रति सेकंड। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, किसी समबाहु त्रिभुज में निर्गत कोण विचलन कोण चालीस डिग्री और तीस डिग्री है तो आपतन कोण कितना होगा? तो सत्तर डिग्री। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, लेंस में मुख्य फोकस की संख्या कितनी होती है? तो लेंस में मुख्य फोकस की संख्या होती है दो। हमारा आंसर हो जाएगा ए नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, सर्च लाइट का परावर्तक सतह होता है। तो सर्च लाइट का परावर्तक सतह होता है अवतल। हमारा आंसर हो जाएगा बी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है, प्रकाश के अपवर्तन के कितने नियम हैं? तो प्रकाश के अपवर्तन के दो नियम हैं। हमारा आंसर हो जाएगा बी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, दाढ़ी बनाने में कौन सा दर्पण प्रयोग होता है? तो दाढ़ी बनाने में अवतल दर्पण। तो हमारा आंसर हो जाएगा सी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, काल्पनिक प्रतिबिंब होता है। तो दोस्तों आपको हम बता दें कि काल्पनिक प्रतिबिंब होता है सीधा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, सरल सूक्ष्मदर्शी में किसका उपयोग होता है? तो सरल सूक्ष्मदर्शी में उत्तल लेंस का उपयोग होता है। हमारा आंसर हो जाएगा डी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, धोबिया सोडा का रासायनिक सूत्र क्या है? तो धोबिया सोडा का रासायनिक सूत्र होता है N A two C O three ten H two O. तो दोस्तों हमारा आंसर हो जाएगा बी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, अम्ल अम्ल पीएच का मान होता है, तो अम्ल पीएच का मान होता है सात से कम। हमारा आंसर हो जाएगा ए नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, हमारा सवाल है कौन लवण है? H C L, N A C O, N A O H, K two S O four. तो इसमें लवण जो है आपका के टू एस ओ फोर है। अगला प्रश्न है हमारा, जिप्सम का रासायनिक सूत्र है, तो जिप्सम का रासायनिक सूत्र होता है C A S O four two H two O. तो हमारा आंसर हो जाएगा B number, C A S O four two H two O. पढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, संगमरमर का रासायनिक सूत्र क्या है? तो दोस्तों आपको हम बता दें संगमरमर का रासायनिक सूत्र है सी ए सी ओ थ्री। हमारा आंसर हो जाएगा ए नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, हमारे शरीर पीएच के कितने परास के बीच कार्य करता है? तो दोस्तों आपको हम बता दें सात पॉइंट जीरो से सात पॉइंट आठ तक। हमारा आंसर हो जाएगा बी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, जब सी ओ टू गैस को पानी में घोला जाता है तो विलयन का पीएच होता है सात से कम। हमारा आंसर हो जाएगा सी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, विरंजक चूर्ण का अणुसूत्र होता है, तो विरंजक चूर्ण का अणुसूत्र होता है C A O C L two. हमारा आंसर हो जाएगा सी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा बुझा हुआ चूना है? सी ए ओ। तो दोस्तों हमारा आंसर हो जाएगा सी ए ओ। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, लवण N A two C O three का जलीय विलयन का पीएच है, तो जलीय विलयन का पीएच होता है सात से अधिक। हमारा आंसर हो जाएगा बी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, उदासीन विलयन का पीएच मान होता है सात। हमारा आंसर हो जाएगा बी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, साधारण नमक का रासायनिक सूत्र क्या है? तो साधारण रासायनिक सूत्र होता है एन ए सी एल। हमारा आंसर हो जाएगा बी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, बेकिंग पाउडर का अणुसूत्र क्या है? तो बेकिंग पाउडर का अणुसूत्र होता है N A H C O three. तो हमारा आंसर हो जाएगा सी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, सल्फ्यूरिक अम्ल का सूत्र। तो सल्फ्यूरिक अम्ल का सूत्र होता है S two S O two O three. तो हमारा आंसर हो जाएगा सी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। सल्फ्यूरिक अम्ल है दोस्तों, सल्फ्यूरिक अम्ल का होता है S two S O four. Sorry दोस्तों, तो आपका आंसर हो जाएगा बी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, सोडियम कार्बोनेट का अणुसूत्र क्या होता है? तो सोडियम कार्बोनेट का अणुसूत्र होता है N A two C A three. हमारा आंसर हो जाएगा ए नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। बेकिंग सोडा का रासायनिक सूत्र क्या होता है? तो बेकिंग सोडा का रासायनिक सूत्र होता है N A H C O three. हमारा आंसर हो जाएगा ए नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। निम्न में कौन उभयलिंगी जंतु है? तो उभयलिंगी जंतु है केचुआ। हमारा आंसर हो जाएगा ए नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, पौधों में पौधों में जनन अंग कहाँ पाए जाते हैं? तो पौधों में जनन अंग पुष्प में पाए जाते हैं। हमारा आंसर होगा सी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, पुष्प का नर भाग है। पुष्प का नर भाग होता है पुमंग। हमारा आंसर हो जाएगा सी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, एक लिंगी पुष्प के उदाहरण है उड़हल। हमारा आंसर हो जाएगा सी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, गुण सूत्र कहाँ पाए जाते हैं? तो गुण सूत्र जो है आपका केंद्रक में पाए जाते हैं। हमारा आंसर हो जाएगा केंद्रक में। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। पुष्पी पौधों में लैंगिक जनन किसके द्वारा होता है? तो पुष्पी पौधों में लैंगिक जनन जो है फूलों द्वारा होता है। हमारा आंसर हो जाएगा सी नंबर। अब दोस्तों आपको हम कुछ सब्जेक्टिव क्वेश्चन बताते हैं। डीएनए और आरएनए में क्या अंतर है? यह आनुवंशिक गुणों के वंशगत होने को नियंत्रित करता है। आरएनए जो है यह कोशिका में प्रोटीन बनाने का नियंत्रण करता है।
न्यूक्लियोटाइड में डी ऑक्सीराइबोज शर्करा होती है। न्यूक्लियोटाइड में राइबोज शर्करा होती है। थायमिन और सिस्टोसिन दो पायरिमिडिन क्षार है। थायमिन के स्थान पर यूरासिल क्षार होता है, दूसरा पायरिमिडिन क्षार सिस्टोसिन होता है। और डीएनए केवल एक ही रूप में मिलता है, यह तीन रूपों में होता है। इसमें पोलीन्यूक्लियोटाइड की दो श्रृंखलाएं एक दूसरे के चारों ओर कुंडलित होती है। इसमें पोलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखला केवल एक ही धागा होता है। अगला सवाल है हमारा, बेकिंग सोडा का संक्षिप्त क्या है? बेकिंग सोडा का रासायनिक सूत्र होता है N H C O three तथा इसका रासायनिक नाम होता है सोडियम कार्बोनेट। इसका निर्माण N A two C O three के जलीय विलयन में से सी ओ टू को गुजारने पर होता है। इसका गुण होता है कि जब इसे गर्म करते हैं तो यह फूल जाता है और हल्का हो जाता है। बेकिंग पाउडरों में टार्टेरिक अम्ल होता है। गर्म करने पर यह सी ओ टू उत्पन्न करता है। यह पानी में <coughs> घुलनशील है। उपयोग इसका क्या है? इसका उपयोग बेकिंग पाउडरों को बनाने में होता है। पेट की खराबी की अवस्था में यह औषधि का कार्य करता है। इसे अग्नि निवारक यंत्र भी भरा जाता है। अगला प्रश्न है, वास्तविक प्रतिबिंब आभासी प्रतिबिंब में अंतर। वास्तविक प्रतिबिंब को पर्दे पर उतारा जा सकता है, आभासी प्रतिबिंब को पर्दे पर नहीं लिया जा सकता है। वास्तविक प्रतिबिंब सदैव उल्टे होते हैं, आभासी प्रतिबिंब सदैव सीधे होते हैं। वास्तविक प्रतिबिंब दर्पण के आगे बनते हैं, आभासी प्रतिबिंब दर्पण के पीछे बनते हैं। अगला प्रश्न है, उत्तल दर्पण अवतल दर्पण में अंतर। इसमें परावर्तन करने वाला चमकीला तल बाहर को उभरा होता है और इसमें जो है अंदर की ओर धंसा होता है। इसमें आभासी प्रतिबिंब बनता है, इसमें आभासी काल्पनिक दोनों बनता है। वास्तविक इसमें सीधा प्रतिबिंब बनता है, इसमें प्रतिबिंब उल्टा और सीधा दोनों बनता है। इसमें प्रतिबिंब छोटा बनता है, इसमें प्रतिबिंब बड़ा छोटा वस्तु के बराबर बनता है। उत्तल लेंस अवतल लेंस बीच में से मोटा तथा किनारे से पतला होता है उत्तल लेंस, बीच में पतला किनारे मोटा होता है अवतल लेंस। अक्षर बड़े आकार के दिखाई देते हैं, अक्षर छोटे आकार के दिखाई देते हैं। प्रकाश की किरणों को एक बिंदु पर केंद्रित करता है, ये बिखेर देता है। वस्तु का प्रतिबिंब वास्तविक आभासी उल्टा होता है और इसमें प्रतिबिंब आभासी तथा सीधा होता है।
लास्ट प्रश्न है, अवतल दर्पण में फोकस दूरी और वक्रता त्रिज्या में संबंध। दोस्तों आप हमारे वीडियो में, पिछले वीडियो में सब देख सकते हैं, एफ बराबर आर बाई टू होता है, कैसे सिद्ध किए जाता है पूरे विस्तार में बताया हूँ। लेंस सूत्र का भी आपको हम बताया हूँ, दर्पण सूत्र भी बताया है, आप देख सकते हैं पिछले वीडियो में हमारे। दोस्तों मैथ भी आप देख सकते हैं, आठ पॉइंट एक, आठ पॉइंट दो ट्रिग्नोमेट्री चैप्टर और ऑब्जेक्टिव टाइप्स क्वेश्चन आप देख सकते हैं हमारे वीडियो में, जो कि 2022 एग्जाम के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है।